दोस्त अगर आज की वीडियो आग ना लगा देना तो कमेंट में लिख देना और चैनल को छोड़ कर चले जाना लेकिन अगर आग लग जाए तो लाइक और सब्सक्राइब करके ही जाना दोस्त यूपीसी के परिक्षा हर साल दस लाख स्टूरिंस देते हैं क्या उनमें से हर कोई IES बन पाता है क्या उनमें से हर कोई UPSC के लिए कर पाता है करना तो हर कोई चाहता है पास हर कोई होना चाहता है लेकिन क्या हो पाता है नहीं हर कोई सपना तो देखता है लेकिन UPSC के लिए नहीं कर पाता सिफ करते हैं 0.2% अरे कौन है ये 0.2% कहां से आते हैं UPSC का सपना तो हर कोई देखता है लेकिन ये 0.2% स्टुडेंट्स वो है जिनके लिए UPSC एक सपना नहीं सिफ है क्योंकि सपना तो तूट भी सकता है लेकिन सिफ सामने वाली को तोड देती है जादतर स्टुडेंट्स से सपना देखते हैं सपनों में खो जाते हैं भाई UPSC में जोश के साथ भोस दिखाना पड़ता है ऐसे ही नहीं मिलती मनजिल राही को एक कीमत चुकानी पड़ती है एक जिद पालनी पड़ती है जो सह गया वो बन गया ये 0.2% में वही आएगा जो जिद करेगा दर्शक मांजी बड़ी परेशानी में थे आप सब जानते हैं उनकी पत्नी को लेवर पेम था और हॉस्पिटल ले जाना था लेकिन एक पहार बीच में आ गया 55 किलोमेटर का पहार जिसे वो अपनी पत्नी को पाल नहीं करा सके उनकी पत्नी ने वही दम तोड़ दिया वही उन्होंने एक जिद पाली 25 साल के अंदर 55 किलोमेटर का पहार खुद ने अकेले दम पर मातर 6 हतारी से तोड़ दिया अरे 22 साल लग गए उसे तोड़ते तोड़ते पढ़नी पढ़ती है दो जिद एक छोता बच्चा अपने फस्ट यह में नेशनल अकेडमी मसूरी पहुचा तो उसे ट्रेनिंग देखने से वहां कि गार्ड ने मना कर दिया चाहता तो गार्ड को भला बुरा कह सकता था लेकिन इस बच्चे पूरा जिद्धी था जिद पाली थी उसने हर विशम से विशम परिस्थिती को चीर तो हुए वो आईएस मना हाँ 36 कड का पहला आईएस श्री ओपी चौदरी जी बस बात इतनी सी है जिसमें जिद होगी वो कर जाएगा वो बन भी जाएगा अरे नौकरियां तो बहुत हैं लेकिन आईएस को चुना क्योंकि मैं जिद्धी हूँ सब के लिए अपनों के लिए अपने माबाद के लिए UPSC क्लियर क्या UPSC में टैप करूँगा क्योंकि मैं जिद्धी हूँ अरे कहदो परिस्थितियों को और थोड़ा खराब हो जाएं कहदो चुनातियों को थोड़ा और कठोर हो जाएं क्योंकि उनसे टकराने एक जिद्धी आ गया है अरे ये UPSC भी जिद्धी है नेशनल अकैडमी का रास्ता भी जिद्धी है अब मज़ा आएगा क्योंकि मेरे होसले भी जिद्धी है क्योंना जिन्दगी को एक बार खुड कर जी लिया जाए सोना तो मौत के बाद भी है क्योंना कलेक्टिव बनकर ही जिया जाए मन्जिल मिल ही जाएगी बटकते बटकते ही सही पटके तो वो है जो घर से निकले ही नहीं सितारे तो आस्मान में भी चमकते हैं सितारे तो आस्मान में भी चमकते हैं सित तो बस इतनी सी है कि इन्हें अपने कंदों पर सजाना है मिल सके आसानी से उसकी ख्वाईश किसे है जित तो उसकी है जो मुकतर में लिखा ही नहीं जित तो इतनी पकी है कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तक छोड़ेंगे नहीं दोस UPST क्लियर नहीं UPST टॉपर बनना है ऐसी जिद पालो कि निशाना चूप भी जाए तो सितारे तो कंदे पर सजे ही बास समझा गई हो तो कमेंट में आज लिख कर ही जाना कि UPSC मेरा सपना नहीं जिद है ऐसी वीडियो हमेशा पाने के लिए नीचे दिये सब्सक्राइब बेटन को जरूर दबाना बेल आगर के साथ में हम लोग इत्यास जरूर रचेंगे और हाँ इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दो उस व्यक्टी के साथ जिसके लिए UPSC सपना नहीं एक जिद है मिलता हूँ अगी वीडियो में Be Happy, Stay Motivated